आप सभी का तरहिष्टी यूटूब चैनल में बेहत स्वागत है मैं विकाश्टेक रेग आज एक ऐसे विसे की साथ आया हूँ जो बेहत महत्पूर होने वाला है कई बार हमारा मुबाईल चोरी हो जाता है तो हमें इस आसमें फोन लगाते हैं कि कोई भला इंसान फोन उठा ले और कहें कि भाईया आपका मुबाईल मुझे मिला है आप अपना एडर्स बतर दीजिए मैं आपकी घर में लाकर आपका मुबाईल देते हैं जी नहीं कई बार आपको मुबाईल इस उद्देशे चे उससे गुम होता है कि उससे बेच दिया जा है जी हां कई बार आपको मुबाईल चोरी हो जाता है उस मुबाईल को डू Shelby के लिए आप क्या करते हैं बार बार कॉल करते हैं या फिर लोकेशन डूरे की कोशुस करते हैं लेकिन अगर कोई व्यक्ति आपके मॉबाईल को बन कर दे, स्विच आप कर दे या फिर सिम तोड़ दे, तब आप क्या करेंगे? तब आपके पास एक उपाय होता है वहाँ है पुलिस कम्प्लेंड का लेकिन जब आप पुलिस कम्प्लेंड करने के लिए पुलिस रिस्टेशन जाते हैं तब आपसे नंबर पूछा जाता है वहाँ है IMEI नंबर यानि यहाँ 15 अंकिये डिजिट कोड एक ऐसा महत्पून कोड होता है जो हम मोबाइल के लिए महत्पून होता है जब भी आप मोबाइल सॉप में कोई नया मोबाइल खरीदते हैं तो उसमें एक चिट लगी होती है उस चिट में एक नंबर होता है IMEI नंबर जिसका full form होता है International Mobile Equipment Identity जिसे हिंदी में कहते हैं अंतर राष्टिये 140 दूरभास यंद्र पहचान इस नमबर के जिरिये पुलिस आपके मोबाइल की करेंट लोकेशन का पता कर आपके मोबाइल को ढूलती है जी हां मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस एया में IMI नमबर का आपकी सिम से कोई संबन्द नहीं होता है अगर आपके मोबाइल में दूसरी सिम भी एक्टिवेट हो जाए तो भी आपका IMI नमबर वही होगा और तब भी पुलिस आपके मोबाइल को ढूंड सकती है लेकिन दोस्तों आपके पास तो IMI नमबर हो गए ही नहीं तो आप पुलिस कमप्लेंड कैसे कर सकते हैं क्योंकि बेना IMI नमबर के पुलिस कमप्लेंड नहीं किज़ा सकती तो कैसे पता करें अपना IMI नमबर तो मैं आपको बताता हूँ अपने mobile में dial करें star has 06 has एक बार और बताना चाहूँगा star has 06 has इस नमबर को dial करते ही आपके mobile में आपके phone का IMI नमबर आ जाएगा आप इस नमबर का screen shot लेकर एक ऐसे अपने दूसरे mobile पर save कर ले या फिर आप किसी copy पर note कर ले कि आपका कभी भी mobile गुम होता है तो आप IMI नमबर दे कर police complaint कर सकते हैं लेकिन दोस्तों आज कल कई बार ऐसा भी हो रहा है कि mobile की IMI नमबर बदल दिये जा रहा है लेकिन आपको बता दू कि IMI नमबर बदलना किसी भी hacker के बस की बात नहीं है यहाँ एक software engineer और उसके साथ एक team मिलकर ही कर सकती है एक अकेला व्यक्ती IMI नमबर को नहीं बदल सकता और Apple और iPhone के IMI नमबर कभी नहीं बदले सकते और भारत सरकार एक ऐसे प्रावधन लाने की और है जिसमें अगर आपके IMI नमबर को बदल भी दिया जाता है तो police आपके phone को trace कर सकती है और इसी IMI नमबर के जरिये police अफरादियों के phone को trace करती है दोस्तों कहा चाता है कि आपके ग्यान का कोई लाब नहीं उस ग्यान का कोई लाब नहीं जो समाज और लोगों के काम ना आए आपको हमारे वीडियो से कोई ग्यान प्राप्त हुआ है या नहीं या फिर आपको हमारे वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में बताएं वीडियो को like करें और comment करें आपको वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताएं अगर हमने आपका वक्त जाया किया है तो हम इसके लिए माफी चाते हैं अंत में इतना ही कहना चाहूंगा कि IMEI नंबर भविश्य में बेहत महतपूर होने वाला है और आपके फोन से जुड़ा यहां एक महतपूर अंग है यहां आपके मोबाइल की आत्मा है आपके मोबाइल की गुम होने पर यहां उसे ढूलने में मदद करेगा तो आप अपने IMEI नंबर को जरूर सेव या कहिपल लिख कर रखिए जैहें दोस्तों